तो कैसे आप लोग, मेरा नाम है Sukhpreet Saluja एंड आज मैं आपको दिखाने वाला हूँ कैसे आप Minecraft Server अपने पीसी पे होस्ट कर सकते हैं। तो बिना वक्त बर्बाद किए चलते हैं ट्यूटोरियल की तरफ। सबसे पहले आपको इस लिंक पे जाना है, ये इस लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप वहाँ से जा सकते हैं। तो इस लिंक पे जाने के बाद आपको Minecraft server jar file download करनी है। आपको डाउनलोड करने के लिए बस इधर क्लिक करना है। तो आप अपने जगह सेव कर लीजिए जहाँ पर आप करना चाहते हैं। सेव करने के बाद बट ये ध्यान रखना कि आप ये किसी एक फ़ोल्डर के अंदर कर रहे हैं, क्योंकि ये फ़ाइल बहुत ज़्यादा फोल्डर्स वगैरह बनाने वाली है and it will mess up if you don't like अगर आप एक और फोल्डर ना बनाए तो। तो बट इस सर्वर को चलाने के लिए आपको जावा 17 और अबव की ज़रूरत पड़ेगी। So make sure that you have that. तो सर्वर फाइल डाउनलोड करने के बाद आप इसको ओपन कर लीजिए। ओपन करने के बाद इसको थोड़े से फाइल्स बनाएगा like libraries, logs, versions, EULA and server dot properties. Time लगेगा थोड़ा। अब ये बन चुकी है, आप देख सकते हैं। आप Eula dot T X T file में जाएं, अब बस यूला को ट्रू कर दीजिए, फॉल्स से ट्रू, एंड सेव कर लीजिए। सेव करने के बाद आपको सर्वर डॉट प्रॉपर्टीज़ फाइल खोलनी है। सर्वर लाइक डॉट प्रॉपर्टीज़ पे आप अपना लेवल सीड कर सकते, सीड सेट कर सकते हैं, गेम मोड सेट कर सकते हैं, कमांड ब्लॉक इनेबल करना कर सकते हैं, एक्सेट्रा एक्सेट्रा एक्सेट्रा। बहुत सारी सेटिंग्स है इसमें एंड आप जो मर्जी कर सकते हैं आपको आपके लाइकिंग्स के अकॉर्डिंग। तो मैं इसको डिफ़ॉल्ट ही रहने दूंगा, बाकी आपकी मर्जी, आप अगर इसको चेंज करना चाहें तो इसको आप क्लोज़ कर देते हैं एंड uh, अपने सर्वर डॉट जार फाइल को चलाते हैं फिर से। अभी एक्चुअली और सारे फोल्डर्स बनाएगा, world, world nether and world end के, एंड सर्वर स्टार्ट हो जाएगा थोड़ी देर में। You can see the server is starting and it will take some time. तो सर्वर चल चुका है एंड आप देख सकते हैं टाइम इलेप्स्ड सिक्सटीन थाउजेंड मिली सेकेंड्स आ रहा है एंड ट्वेंटी सिक्स सेकेंड्स में सर्वर स्टार्ट हो गया है। तो मैं आपको प्रूफ करने के लिए कि ये Minecraft Server चल चुका है तो मैं अपना माइनक्राफ्ट लॉन्च करूँगा। सो, मेरा माइनक्राफ्ट खुल चुका है। अब मैं आपको प्रूफ करने के लिए लाइक मल्टीप्लेयर में जाऊँगा एंड डायरेक्ट कनेक्शन में आप one two seven dot zero dot zero one डालिए या इधर लोकल होस्ट डाल दीजिए, कोई इनमें से कोई भी एक चीज़ डाल दीजिए एंड ज्वाइन सर्वर पर क्लिक कीजिए। तो जब ज्वाइन सर्वर होगा आप सर्वर में आ जाएंगे जस्ट लाइक that. And आप देख सकते हैं कि इधर मैं आ चुका हूँ इस IP से and that this local IP। So yeah so अगर मैं इधर कुछ टाइप करूँगा you can see console में भी आ जाएगा। हम्म? तो ये बहुत ही सिंपल ट्यूटोरियल था सर्वर होस्ट करने के लिए। नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि सर्वर पब्लिक के लिए कैसे ओपन करें, लाइक पूरा इंटरनेट। सो आज के लिए इतना ही था। I hope you really enjoyed this tutorial. If it helped then please make sure to like and subscribe and share it with your friends. Make sure to join my Discord server, link in the description. तो हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। पीस।